हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे। और आज हम बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आए हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है, आपको बहुत कुछ सिखाने वाला है। तो एक जुनून पैदा कीजिए अगर आप सीखना चाहते हैं, और जैसे ही आप अंदर एक ईगरनेस बना लेते हैं, एक्साइटमेंट बना लेते हैं कि हाँ मुझे ये सीखना है, तो आपकी लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट आपकी तैयारी हो जाती है। फिफ्टी परसेंट आपको मेहनत करनी पड़ती है, practice करना पड़ता है, देन आप आगे इम्प्रूवमेंट करते हैं स्टेप बाय स्टेप। और वही एक तरीका है किसी भी चीज़ को सीखने का, और वही तरीका सेम फॉलो होगा इंग्लिश सीखने का। तो आप कोशिश कीजिए कि एक से जो बिलीव है, ये उत्साह है कि मैं सीख सकता हूँ, एक्साइटमेंट है कि हाँ मुझे एक अंदर से बहुत बहुत लगाव है कि हाँ मैं सीख सकता हूँ और मैं बहुत कोशिश करूँगा। इस तरीके की फीलिंग्स को अपने आप में लेकर के आइए और फिर आप स्टार्ट कीजिए और आगे चलते रहिए। तो हमारा जो पहला है, अगर आप किसी से greeting करते हैं, मिलते हैं, तो क्या होता है कि hindi में अभिवादन के लिए बहुत सारे ये रूल्स होते हैं। कहते हैं नमस्कार, नमस्ते जी, और हेलो कह देते हैं। हेलो जनरली इंग्लिश में कहा जाता है, बट hindi में कभी-कभी कहते हैं हेलो या नमस्कार, नमस्ते जनरली कहा जाता है hindi में नमस्कार के लिए, मतलब अभिवादन के लिए जब आप किसी से मिलते हैं, स्वागत के लिए। लेकिन इंग्लिश में अलग-अलग कहा जाता है। सुबह को अगर आप सुबह को यहाँ पर अगर सुबह मिलते हैं तो सुबह के लिए गुड मॉर्निंग कहा जाता है। दोपहर को अगर 12 बजे से 5 बजे तक मिलते हैं तो गुड आफ्टरनून कहा जाता है। देखो सुबह जब उठे आपने 12 बजे तक किसी से मिला तो गुड मॉर्निंग कहेंगे। इसके बाद अगर 12 बज चुके हैं, 12 बजे से 5 बजे तक का रूल्स है, आप ये टाइम देख लीजिए, तो आप गुड आफ्टरनून कहेंगे। और शाम 5 बजे के बाद आप जब तक गुड इवनिंग कहेंगे जब तक आप लेटने नहीं जाते। अगर आप लेट रहे हैं लास्ट टाइम तब गुड नाइट कहेंगे, लेकिन इसके पहले आपको गुड इवनिंग ही कहना होगा। कोई दिक्कत नहीं, भले ही वो 10 का टाइम हो, 10 बजे हो, लेकिन फिर भी आप गुड इवनिंग कहेंगे। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट है कि दिन में विदाई के समय आप गुड डे कहेंगे। गुड डे का सीधा सीधा मतलब होता है कि दिन अच्छा हो, आपका दिन अच्छा हो। रात में विदाई के समय गुड नाइट कहा जाता है। तो ये आप ध्यान रखें, इससे मैनर को बताता है अपने कि वह ये सामने वाला जो व्यक्ति बोल रहा है कितना मैनरशील है, अर्थात एक उसके अंदर बिहेवियर कितना अच्छा है, कितनी अच्छी इंग्लिश। एक ये आपकी एक अच्छाई को भी बताता है कि उसमें डेकोरेशन ले आता है। आप सीधे सीधे कुछ नहीं कहेंगे और माना कि आपने इंग्लिश का दूसरा सेंटेंसेस कह दिया तो उतना एक ब्यूटीफुलनेस नहीं आती, सुंदरता नहीं आती, डेकोरेशन नहीं आती आपकी इंग्लिश में। तो ये आप ज़रूर इनको यूज करें जो छोटे छोटे वर्ड हैं, कि यही जो वर्ड हैं ये आपके लिए बहुत बहुत अच्छा इंसान आपको बनाएंगे और चार लोगों के बीच में, जो समाज के बीच में आपकी रिस्पेक्ट बढ़ जाएगी। हमारा जो नेक्स्ट है इनफॉर्मल, अगर आप किसी से भी मिलते हैं तो आप हाई का यूज कर सकते हैं, उसके लिए कोई भी दिक्कत नहीं है, हाई का यूज जनरली कर सकते हैं। लेकिन हाई का यूज तब जब वहाँ पर दोस्त या आप किसी से अनजान से मिलते हैं तब कह सकते हैं, दोस्त से मिलते हैं, जान पहचान का है, कोई ख़ास रिश्तेदार नहीं है, तब आप हाई का यूज कर सकते हैं। हम्म, अगर माना कि मैं किसी दोस्त से मिला हूँ, दोस्त के दोस्त से मिला हूँ, तब आप हाई का यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हाई का यूज कर सकते हैं। हेलो का यूज हेलो आंटी अपने से बड़ों के लिए जनरली किया जाता है। हेलो आंटी, हेलो दीदी, हेलो एक रिस्पेक्टफुल को बता देता है। इसके बाद आते हैं नमस्ते जी, जैसे पिताजी से हैं तो नमस्ते गुड मॉर्निंग पापा या गुड मॉर्निंग डैड। इसके बाद आता है नमस्ते सर, गुड आफ्टरनून सर या गुड मॉर्निंग सर या गुड इवनिंग सर। इसके बाद अच्छा शुभ रात्रि मम्मी, गुड नाइट मम्मी। इस तरीके से ये सेंस आते हैं, तो इन्हें आप ज़रूर यूज कीजिए। अगर आप इन्हें यूज करते हैं डेली में, इनका एक दिनचर्या बना लेते हैं तो इम्प्रूवमेंट और आपकी जो एक इच्छा है वो बढ़ जाएगी। इम्प्रूवमेंट और इच्छा दोनों को बढ़ना बहुत ज़रूरी है किसी भी तरीके की सक्सेस के लिए। नेक्स्ट है हमारा, हम विदाई के समय जो यूज करते हैं वो यूज करते हैं गुड बाय, अच्छा चलते हैं। फ्रेंड्स होते हैं तो जनरली कहा जाता है गुड बाय फ्रेंड्स, अच्छा यानी बाय, और फिर मिलेंगे बाय सी यू. और सी यू के बाद हम अगेन भी कह सकते हैं, सी यू अगेन, या फिर सिंपली आप सी यू कह देंगे, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। इंग्लिश में जैसे आप कहते हैं चाचा, मामा, मौसी, फूफा, सभी को अंकल इंग्लिश में कहा जाता है। चाचा, मामा, मौसा, फूफा, अब इनको याद रखिए, ये चारों जो वर्ड हैं, इन्हें चारों जो भी रिश्तेदार हैं सभी को अंकल इंग्लिश में कहा जाता है, डिनोट्स किया जाता है। इसके बाद जो इंग्लिश में चाची है, मामी है, मौसी है, बुआ है, सभी को आंटी कहा जाता है जनरली, तो आप इन्हें भी याद रखें। ये जो है ये मीनिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, सभी को आंटी कहा जाता है इसलिए क्योंकि आप रिलेशन के बीच में हमेशा हमेशा लाइफ टाइम बने रहते हैं, इसलिए। इंग्लिश में ममेरे, फुफेरे, भाई बहन केवल कजन कहते हैं, कजन ब्रदर या कजन सिस्टर नहीं कहते हैं, ब्रदर सिस्टर नहीं लगाते हैं, हम सिर्फ कजन कहते हैं, उसका मीनिंग से सेम हो जाता है, सेंस सेम हो जाता है। इंग्लिश में महिला को इज्जत देने के लिए मैडम कहते हैं, पुरुष को इज्जत देने के लिए सर का प्रयोग किया जाता है।
आ, इसके बाद अगर पिताजी आए हैं, माना कि आप देखिए पिताजी आए हैं, उन्होंने पिताजी ने आपको बुलाया है, सोलंकी जी अभी आए हैं। hindi में इज्जत देने के लिए बहु बहुवचन का प्रयोग करते हैं। जनरली जब कहते हैं कि वो अभी आए हैं, बहुवचन बना देते हैं तो उससे रिस्पेक्ट बढ़ जाती है, परंतु इंग्लिश में एक वचन का ही प्रयोग करते हैं। जैसे फादर हैज़ कम, पिताजी आए हैं, तो यहाँ पर बहुवचन नहीं लगाया, यहाँ पर हैज़ लगाया, एक ही वचन के लिए कहा गया है। ही यानी फादर और हैज़ कॉल्ड यू, पिताजी ने आपको बुलाया है। Mister Solanki has just left, अभी अभी गए हैं, जस्ट लेफ्ट। तो इंग्लिश में आदमी के नाम के पहले मिस्टर, विवाहित महिला के लिए मिसेज जो है, अविवाहित महिला के लिए मिस का प्रयोग करते हैं। मिस यानी एम एस का प्रयोग दोनों विवाहित और अविवाहित महिला के नाम से पहले किया जाता। तो ज़्यादातर जो आजकल होता है वो मिसेज का प्रयोग होता है महिला के लिए, तो आप उनको ज़रूर याद रखें। जब आप कहीं इंग्लिश लिखते हैं तो इनका बहुत ज़्यादा यूज हो, हो जाता है, क्योंकि ये याद होना चाहिए। तो आप मिसेज इसे कह सकते हैं, ये जनरली विवाह अब ये जो होती है ये अविवाहित महिला के लिए होती है और ये जनरली दोनों के लिए यूज हो जाता है। और मिस का प्रयोग तब किया जाता है, सॉरी मैं ये कह रहा हूँ, एक गलती हो गई मुझसे, जो मिसेज होता है, मिसेज विवाहित महिला के लिए किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर ये मिसेज है। और ये जो मिस है ये जनरली आप अविवाहित, माना कि कोई बैंक में है जिसकी जो मैडम है या टीचर हैं, अब उनको आप मिसेज नहीं कहेंगे कि किसी की मिसेज है, मिसेज मतलब उसकी शादी हो चुकी है। आप इनका ध्यान रखें। नेक्स्ट हमारा है माई, आवर और योर्स। माई माने मेरे, आवर माने हमारे और योर्स माने आपके। ये बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं, तो इन्हें आप ज़रूर याद रखें। उम्मीद है ये सभी को याद होते हैं। तो hindi में प्रयोग होने वाले जो शब्द होते हैं अपना, अपनी, अपने के लिए इंग्लिश में सब्जेक्ट के अनुसार अलग-अलग शब्द का प्रयोग करते हैं। जैसे आप देखेंगे कि आई का मतलब माई होता है, आई ये सब्जेक्टिव है, माई ये सब्जेक्ट है, और माई जो होता है एक पॉजिटिव केस हो, हो जाता है। आप पॉजिटिव केस समझते होंगे तो माना कि मेरी किताब है तो ये कहेंगे माई बुक, ये नहीं कहेंगे आई बुक, यहाँ पर कहेंगे माई बुक, ये पॉजिटिव केस में आ जाता है। तो माई मतलब मेरा, यू मतलब एक सब्जेक्टिव केस है यानी आप, और योर माने तुम्हारा या तुम्हारी हो गया। hindi में लिखा हुआ है, आप इन्हें याद कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, वीडियो को रिवाइज करके देख लें दोबारा, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा।
इसके बाद नेक्स्ट आता है यानी वह रजत, ये थर्ड पर्सन का प्रोनाउन होता है तो इसे आप याद रखें, कोई भी नाम होता है थर्ड पर्सन के अंतर्गत आता है, उसके लिए ही का प्रयोग करते हैं। अगर लड़का है, पुरुष है तब, लड़की है तो हिज हिज का सॉरी उसका हर का प्रयोग करते हैं, शी का प्रयोग करते हैं, हर का प्रयोग तब करते हैं जब वो पॉजिटिव केस में आ जाता है। तो यहाँ पर हिज का प्रयोग करते हैं, यहाँ पर हर का प्रयोग करते हैं, यहाँ पर सी का प्रयोग करते हैं, कोई महिला या फीमेल के लिए, लड़की हो। दे का प्रयोग करते हैं, बहुवचन है, वे, दे का मतलब वे, बहुत सारे लोग हैं। इट का प्रयोग करते हैं, इट, इट्स, इसका, इसकी, इसके, इट्स, मतलब ये पॉजिटिव केस में यूज होता है, इट्स, तो इसे आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें, इट्स, तो ये पॉजिटिव केस में यूज होता है तो ये इट्स का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है हमारा जो कुछ एग्जाम्पल है, इन्हें आप देख लीजिए। जैसे हमारा है मेरे पास मेरी कार है, मेरे पास मेरी कार है, तो आई हैव मेरे पास है और क्या है, माई कार, मेरी कार, तो आई हैव माई कार, मेरे पास मेरी कार है। तुम्हारे पास तुम्हारा पेन है, you have your pens, pen एक पेन है तो पेन के लिए हो गए, ज़्यादा पेन हो गई तो पेन्स हो जाएगा, एस लग जाएगा, यू हैव योर पेन. उसके पास उसकी पेंसिल है तो ही हैज, उसके पास है, कोई व्यक्ति है क्योंकि ही का प्रयोग किया गया है, पुरुष है। इसके बाद हैज उसके पास है, ही हैज है हिज पेंसिल, उसकी पेंसिल, तो ये हिज है, ये पॉजिटिव केस में है, यूज हुआ है। नेक्स्ट है उसके पास अपनी कंघी है, शी हैज, अब लड़की है, फीमेल ही है, शी का प्रयोग किया गया है, शी हैज है और हर कॉम, उसके पास अपनी कंघी है। उसके पास अपने बैग हैं, ज़्यादा देखो बैग हैं कह दिया मतलब बहुत सारे बैग हैं, दे हैव उनके पास हैं, उनके पास हैं, तो they have their bags, their bags. तो दे का जो पॉजिटिव केस होता है वो देयर होता है, T H E I R. इसे आप ज़रूर याद रखें, सभी को याद रखें, क्योंकि यह हर जगह हर जगह ऑलमोस्ट यूज में आते हैं। नेक्स्ट है हमारा तुम्हारे, उसके पास, उसके यानी बकरी के पास अपनी घंटी है, बकरी के लिए कहा गया है, तो इट यानी goat has its bell, goat has its bell. देखो जानवरों के लिए आप इट का भी प्रयोग कर सकते हैं और आप उनको कह भी सकते हैं जो उनकी मीनिंग्स होती हैं, जैसे कैट है तो कैट के लिए कैट भी कह सकते हैं और इट का प्रयोग भी करेंगे तो चल जाता है। बाकी इट का प्रयोग नेचर के लिए किया जाता है, मौसम के लिए किया जाता है, मत, मतलब निर्जीव चीज़ों के लिए किया जाता है, लेकिन जानवरों के लिए आप दोनों के लिए कर सकते हैं। जानवरों के लिए अगर आप करना है तो जानवर का जो मीनिंग है अलग अलग जानवर की वो मीनिंग्स भी रख सकते हैं और इट भी लगा सकते हैं सब्जेक्ट की जगह। नेक्स्ट है हमारा तुम्हारे पास मेरी बुक है, यू हैव माई बुक, तुम्हारे पास है, यू हैव आपके पास है और क्या है, मेरी बुक, मेरी बुक।
नेक्स्ट हमारा उसकी नेल पेंट दिव्या के पास है। देखना उसकी नेल पेंट, ये पॉजिटिव केस है, ये सब्जेक्ट नहीं है, कोई सब्जेक्ट काम नहीं कर रहा है यहाँ पर, तो ये पॉजिटिव केस है। तो उसकी नेल पेंट, उसकी नेल पेंट दिव्या के पास है। पेंट इच है और किसके पास, विथ दिव्या, दिव्या के पास है। उसकी नेल पेंट दिव्या के पास है। नेक्स्ट हमारा आता है, देखो ये आप ज़रूर याद रखें, बिना चलते रहने से, बिना हार्डवर्क के आपको कुछ नहीं मिलने वाला। तो आप ज़रूर याद रखें कि हार्डवर्क की वो चीज़ है जो आपको सब कुछ दिला सकता है। तो हार्डवर्क को अपना पैशन बनाएँ, हार्डवर्क को एक एडिक्ट बनाएँ, हैबिट बनाएँ, प्यार करें मेहनत से और पॉजिटिव से चलते रहने से। क्योंकि अगर माना कि आपको कहीं जाना है और वहाँ पर पहुँचना है तो आपको चलना पड़ेगा, बीच में ठहर गए तब भी काम नहीं चलेगा, चलना स्टार्ट नहीं किया तब भी वहाँ नहीं पहुँच पाओगे। अगर वहाँ पर पहुँचना है तो चलते रहना है जब तक वहाँ पर पहुँच नहीं जाते। तो ये ज़रूर याद रखें, there is no substitute for hard work, कोई विकल्प नहीं है, कोई अदर अल्टरनेटिव नहीं है कि आप कहेंगे कि इसकी जगह और कोई हो जाए। मेहनत करनी पड़ेगी, चलते रहना पड़ेगा और पॉजिटिव मेहनत, सही ट्रैक पर मेहनत करनी पड़ेगी। आप गलत ट्रैक पर करेंगे आपकी मेहनत बेकार चली जाएगी। नेक्स्ट है ग्रीटिंग के समय अगर आप देखते हैं कि जैसे there is a sorry English is a live language, यहाँ पर hindi में लिखा गया है। तो जो इंग्लिश एक है कि बड़ी अच्छी लैंग्वेज है, आप देखेंगे जीवंत जैसी भाषा है। जैसे मैं बताऊँ गुड इंग्लिश है फेशियल एक्सप्रेशन में भी डिपेंड करती है, बॉडी जो मूवमेंट होता है, पिच ऑफ वॉइस है, variations are employed while speak English speaking please do not speak only word. तो जब आप कहीं इंग्लिश बोलते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपने सीधे सीधे कह दिया, एक्सप्रेशन कुछ नहीं है, आपने कह दिया I am very happy और आपके जो फेस में फीलिंग्स नहीं है, वो एक्सप्रेशन ही नहीं है हैप्पी के, तो वो हैप्पी कैसे हो पाएगा। अगर आप इंग्लिश बोल रहे हैं तो फीलिंग्स जो एक्सप्रेशंस हैं होना चाहिए, बॉडी में भी होना चाहिए। अगर मूवमेंट का वर्ड है तो मूवमेंट होना चाहिए। आपने कह दिया मैं बहुत अच्छा डांसर हूँ और सिंपल सिंपल आप सिकुड़े खड़े हो तो उसको नहीं कहा जाएगा। आपकी बॉडी में दिखना चाहिए, एक्सप्रेशन दिखना चाहिए, फीलिंग्स जो भी हैं, तब आप ज़्यादा अच्छे तरीके से अपनी भाषा को जो भी आप सीख रहे हैं उन्हें अच्छे अच्छे तरीके से यूज कर पाएंगे। और इसे आप स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि मैंने स्टेप बाय स्टेप एक एक करके बहुत अच्छे तरीके से ये बताने की कोशिश की है कि चेहरे के भाव, कंधों की हरकत तथा आंखों की जो मूवमेंट होती है इंग्लिश फिल्म या इंग्लिश प्रोग्राम में नोट करें, अपनी जो बोलचाल है वो नोट करें कि किस तरीके से बोला जाता है। इंग्लिश सीखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आप इंग्लिश फिल्में देखें, इंग्लिश की वीडियोस देखें यूट्यूब पर, इंग्लिश की बुक्स पढ़ें या इंग्लिश की जो वो जो भी वेबसाइट में आप ब्लॉग पढ़ रहे हैं तो इंग्लिश का ही पढ़ें, इंग्लिश की न्यूज़ पढ़ें। ये चीज़ें अगर आप अपनी हैबिट में ले आएंगे तो आपकी उम्मीद है कि seventy to eighty percent English cover हो जाएगी। बाकी आपको थोड़ा सा अपनी मीनिंग्स में सुधार करना पड़ेगा, practice करनी पड़ेगी और लगातार सीखने की जो एक झील है, उत्साह है, वो बनाए रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर उत्साह है बना रहेगा तो आप ज़्यादा अच्छे तरीके से सीख पाएंगे। नेक्स्ट है हमारा कि रोज़मर्रा की बोलचाल में जो वो शब्द यूज होते हैं, अपनी भावनाएं, आश्चर्य आदि को जो शामिल किए जाते हैं, उन्हें नीचे बताया गया, तो उन्हें आप स्टेप बाय स्टेप देख सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे बहुत अच्छा या प्रभावशाली के लिए कहा जाता है ऑसम। जनरली आपने देखा होगी awesome work, awesome, you did awesome, आपने बहुत अच्छा किया, अमेजिंग किया। तो इस तरीके से ऑसम का मतलब होता है बहुत प्रभावशाली, बहुत इफेक्टिवनेस। अति सुंदर यानी ब्यूटीफुल। सावधान बी वेयर, सावधान बी वेयर। अगर आप कहीं रोड से निकल रहे हैं, वहाँ पर आपको बिजली का ट्रांसफ़र लगा हुआ मिला है या लगा हुआ है, तो वहाँ पर सीधा सीधा लिखा होगा, एक क्रॉस का निशान होगा बी वेयर। या कहीं रोड पर आपने ट्रक देखे होंगे जो पेट्रोल के होते हैं, तो उसमें लिखा होगा बी वेयर, निशान भी बना होता है। इसके बाद होता है ईश्वर की कृपा से, by God's grace, by God's grace. Next हमारा जो है, अब चाहे जो हो, कम वाट में, कम वाट में कुछ भी हो, चाहे जो कुछ भी हो, मैं यही करूँगा। इस तरीके से जो सेंस होते हैं तो वो कहा जाता है कम वाट में, कुछ भी फ्यूचर की हमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, डिसाइड कर लिया है हमने। बहुत बढ़िया यानी एक्सीलेंट। आपके स्वास्थ्य के लिए for your good health, for your good health, आपकी अच्छे स्वास्थ्य के लिए। बेकार की बात है, how absurd, how absurd, बेकार की बात है, कितनी बेकार की बात है, ये भी कह सकते हैं बेकार की बात है, how absurd. तुम्हारी इतनी हिम्मत, how dare you, तुम्हारी इतनी हिम्मत, how dare you. ये जनरली बहुत ज़्यादा यूज होता है, आप मूवी में देखेंगे, आप वीडियोस में देखेंगे यूट्यूब में, तो इस तरीके से ज़्यादा यूज होता है। बड़े अपमान की बात है, how disgraceful, how disgraceful, बड़े अपमान की बात है, हम वहाँ पर गए, बड़ा अपमान हुआ, बड़े अपमान की बात है वहाँ पर, how disgraceful. और जब आप कहते हैं तो एक्सप्लेनेशन भी वो जो बॉडी का होता है, फेस का होता है, वो भी दिखना चाहिए। छी छी, how disgusting, कहीं गंदगी है तो कहा जनरली कहा जाता है अच्छा नहीं लग रहा है, ये मक्खियाँ हैं, देन ये इस तरीके से वर्ड आपने सुने होंगे, how disgusting, कितनी एक रफ है, कितना बेकार है, कितनी डर्टी है, ये सब डर्टा माहौल है, डर्टी माहौल है।
इसके बाद है कितनी सुंदर है, हाउ लवली, लवली प्यारी कहा जाता था, हाउ लवली कितनी सुंदर है। हाउ स्वीट कितना प्यारा है, क्या खूब है। अगर आप कोई आपसे बात कर रहा है, आप उससे बात कर रहे हैं, उसने बहुत अच्छी तरीके से बात की है, एक ऐसी बात की है जो आपको अंदर से अच्छी लगी है, दिल से, तो आपको हाउ स्वीट कितनी प्यारी बात है। जनरली आपने देखा होगा इस वर्ड का। हरी अब जल्दी कीजिए का होता है। प्लीज लगाया जाता है रिस्पेक्ट लिए, रिस्पेक्ट लिए, ताकि उस वर्ड में जो आप कह रहे हैं कि आप जल्दी कीजिए सामने वाले से, तो उसमें एक मैनर बना रहे इंग्लिश का, भाषा का। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट आता है वो है सच, is it, is it, is it, क्या ये सच है, इज इट. और यहाँ पर आप ये भी कह, कह सकते हैं इज इट ट्रू, तो क्या ये सच है। कोई अगर न्यूज है तो आप यही कहेंगे इज इट ट्रू. इसके बाद लिसन यानी प्लीज, लिसन सुनिए। वाह वाह मार्वलस, वाह वाह मार्वलस, भगवान आपको खुश रखे, may God bless you, may God bless you. और ज़रूर यानी ऑब्वियसली, ज़रूर ऑब्वियसली। अब जनरली ये वाला सब तो हर हर जगह यूज होता है, तो इसे ज़रूर इन सभी को याद कर लें। इसके बाद होता है ऑफ कोर्स बेशक, ऑफ कोर्स बेशक, चुप रहिए यानी please keep quiet, please keep quiet. Really सचमुच, रियली सचमुच। ईश्वर का धन्यवाद, थैंक गॉड, ईश्वर का धन्यवाद। और ये जो लास्ट में निशान है ये एक्सक्लेमेशन मार्क हैं, उन्हें भी आप ज़रूर ध्यान से देखें। ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेज के ए, जब कोई भावनाएं बताई जाती हैं तो इस तरीके के निशान लगते हैं, दिल की भावनाएं बताई जाती हैं। इन सभी वाक्यों में जो भी जो छोटी छोटी मीनिंग्स दी गई हैं सभी में दिल की भावनाएं ही निकली हैं, तब इसलिए इस तरीके जो निशान हैं वो लगाए जाते हैं। एक्सक्लेमेशन मार्क। कहीं नज़र न लगे टच वुड, कहीं नज़र न लगे टच वुड। संभल कर वॉच आउट, संभल कर वॉच आउट। वेल डन, शाबाश, बहुत अच्छा काम किया, यानी कहा जाता है वेल डन। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट है कितना सुखद आश्चर्य है, what a pleasant surprise, what a pleasant surprise, कितनी शर्म की बात है, what a shame, कितना बढ़िया सुझाव है, what an idea, what an idea. बहुत सारे अपने एडवर्टाइज देखे हैं, व्हाट एन आइडिया. कितनी बेहूदगी है, व्हाट नॉनसेंस, व्हाट नॉनसेंस, कितनी बेहूदगी है। और आश्चर्यजनक यानी वंडरफुल, आश्चर्यजनक वंडरफुल, इसकी कल्पना ना कर रहे हों और उसके बाद वो काम हो जाए तो आश्चर्यजनक यानी वंडरफुल, अमेजिंग। तो ये थी इंग्लिश का आज का ये वाला चैप्टर। उम्मीद है आपको बहुत पसंद आया होगा। और चैनल के साथ बने, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। अगर कोई भी सुझाव हो तो नीचे कमेंट में बताएं, और कैसा लगा ये ज़रूर बताएं। अच्छा लगा तो नाइस लिखें, नहीं अच्छा लगा तो जो भी प्रॉब्लम्स हो वो हमसे शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें, पॉजिटिव सोचते रहें, लाइफ को अच्छा बनाते रहें। धन्यवाद।